अब मैं आपको मेरे निजी जीवन का बापू की कुरुपा बापू ने मेरे जीवन में क्या किया है इसके बारे में बताने का अनुभू जो है मैं आपके साथ शेर करने जा रहा हूँ ये बात है दोजार दो चोविस में की है जिस दोरान मेरा जो चीफ मेडिकल आफिसर का पोस्टिंग था उरण में था इस समय हमारी ड्यूटी एज अ मेडिकल आफिसर पूरे दीन करनी होती है और क्योंकि ये हस्पताल से जुड़ी हुए है तो हमें रात भर भी करनी पड़ती है और दूसरे दिन का ड्यूटी खतम होने के बाद हमको रिलीव किया जाता है ऐसे किसम कि ये कम से कम 36 से 48 गंटों का हमें ड्यूटी का जिम्मेवारी निभानी पड़ती है 24 मैं 2002 समय था 3 बचकर 54 मिनिट ये मेरे लिए जीवन का बदलाओ का सबसे बड़ा अनूब हो है और उसके लिए मुझे वो याद है उसके लिए मैं इतने डिटेल में आपसे बताने जा रहा हूँ उस दिन ऐसे हुआ था कि मेरी दो दिन की ड्यूटी खतम होने के बाद हमें वहां उरंड से बंबई आना था और यह जो जर्नी है उरंड से बंबई जो हमारे नेवर डॉकेरड है वहां तक आने के लिए हमें बोट से प्रवास करना पड़ता है अब यह जो नेवी की बोट है जिसकी कैपैसिटी है करीबन 250 लोगों को एक कट्टा एक साथ लेके जाने की इससे क्या हमें समझ में आता है कि यह जो बोट है बड़े साइस की होती है बहुत बड़ी होती है और उस बोट चूकि यह बड़ी है तो जहां पर वो किनारे लगनी है वो इतने नजदिक किनारे नहीं लगती है तो किनारा और और वो बोट का जो फासला होता है उसके बीच में जेटी होती है जिसके उपर से आपको जाने के लिए बोट में प्रविश करने के लिए व्यवसंता की होती है और ये जेटी के बाद एक pentoon याने floating platform होता है जिसको pentoon कहते हैं जिसके उपर से चलके आपको boat के अंदर प्रविश करना होता है मेरा उस दिन ऐसे हुआ कि मेरी duty खतम होने के बाद ये जो boat वहाँ से निकलती है करीबन 3 बच कर 55 मिनिट के समय पे निकलती है और उस समय पर आइस्ता आइस्ता यात्री आने लगते हैं चुकि मैं medical officer था मुझे मेरे car ने यहाँ पर drop किया मैं सबसे पहला आने वाला यात्री था और कोई वहाँ पर मौजिद नहीं था और मैं वैसे अपने धुन में अपनी bag लेकर boat में चड़ने जा रहा हूं उस फासले के बीच में से मैं पूरी तरह से खड़े खड़े अंदर गिर गया मेरे हाथ में back थी जैसे के एक फिजिक्स में होता है जैसे कोई चीज पानी में गिरती है तो एक बार उपर आती है मैं जैसे ही गिरने के बाद ऊपर आ रहा था तो मुझे समय प्रकाश किरण दिखाई दे रहे थे और तब मुझे मन में विचार आया मुझे नेवी में रहने के बावजूद मुझे तैरना नहीं आता है और मुझे चू की सायन का स्टुडेंट ये भी मालूम था अगर मैं मुझे अभी नहीं समाल पाऊं तो दूबार अगर मैं नीचे पानी में डूबने लगा तो मैं उपर नहीं आ सकता ये दोनों विचारों से मेरे दिल में डर पैदा हुआ और कहते हैं ना कि जब मृत्यू का जो हरन करने वाला है यहने यम होता है वो मैंने मेरे सामने देखा कि अब मुझे मौत आने वाली है क्या होगा पता नहीं लेकिन बताते हैं ना कि मानने जब मनने का समय आया था ले बोड शुरू होने में केवल दो मिनिट का फासला था और लंबे कोई एक कमांडो मरीन कमांडो करते हैं वो कहीं तो 50 से 80 मीटर दूरी पर था और उसने देखा कि कोई तो एक इनसान आगे जा रहा था और अचानक नीचे गिर गया है बिलियो करिए यह 80 मीटर का फासला वो आदमी वहां से दवड के आया और मैं फर्ष्ट बॉइंसी की वज़े से जैसे पानी से उपर आ रहा था और अगर मैं दुबारा वो मदद नहीं मिलती थे फिर से दुबारा पानी में जाना वाला था यानि यह कितने सेकंड का फासला ह हो सकता है इन दो से तिन सेकंड के बीच में ओर लंबे से आदमी दवड कर आया और मैं जैसे सर्फेस पर आया पानी के तो उन्होंने क्या कि जो पंटूर होता है मैंने वेचा फ्रोटिंग प्लैटफॉर्म होता है उसको एक जगे पकड़ के रखने के लिए एक बड़ा सा रोप होता है और रोप का कोई एक कोना खाली था रोप कोना उसने पानी में जैसे फेक दिया जिस तरफ मैं उपर आया था और मुझे कहा कि ये पकड़ लीजिए और मैंने वो पकड़ लिया और बाद में उस आदमी ने मुझे उपर ले लिया अभी ये कहने सुनने के अगर उस दरान प्रोपेलर शुरूआ होता पानी का यहने बोट का तो वो पानी में जो घुमने वाला फैन होता जिसको प्रोपेलर कहते हैं उसने मुझे खीश लिया होता और वो खीशने के बाद मेरी छरी के छोटे-छोटे तुकडे हो जाते यहने वो नहीं हुआ है जैसे मैं बोट से गीर रहा था एक ही फूट का पासला था तो मेरी चीन जो यह है वो लग जाती बोट के कॉर्नर बे तो वहां भी मेरे फ्रैक्चर होके मेरे दिमाग में कुछ असर हो सकता था यहां से बच गया मैं तीसरी बात जैसे बॉइंस से मैं उपर आ रहा था तो यह पा जो बोट का बॉटम होता वो मेरे सर को लग जाता और फ्रैक्चर भी हो सकता था यहने केवल तीन से चार सेकंदों में यह सब घटनाएं वहां हो सकती थी मेरे लिए बहुत बड़ा संकट आया था लेकिन संकट के सामने मेरा बाप मेरे से जो बड़ा है मेरे को बचाने के लिए जिसने मुझे आकर उस दिन बचाया था और यह कैसे हुआ है मैं बताना चाहूंगा मेरे बाप ने मुझे कैसे बताया अपने साही चरित्र में लिखा है कि अब घाते जरीब मी पाही चरेन करीन रक्षन मी तया चे तो मेरा हाल ऐसे हुआ था कि तब तक मैं बापू क के पास नहीं आ रहा था मेरे जो नहीं है सदानंद वर्तक जी उन्होंने मुझे बार-बार कहा था कि आप बापू के पास आई मैं केवल साही में मानने वाला भक्त था और तब तक मैं बापू के पास गया था तो केवल मेरे जो सहय गया है मेरे मित्र है सदानंद वर्तक ज उन्होंने मुझे special जो occasion होते बापू के हाँ कार्यक्रम होते उस दौरान special pass लेके मुझे वहाँ नियोता दे के बुलाया था और मैंने तब बापू के दर्शन लिये थे केवल केवल कहते हैं ना कि उसके दर्शन हुए थे उसकी दुरुष्टी मेरे पड़ी थी और मैं उसने मुझे भक्त मान लिया था तब तक मैंने उनको नहीं माना था अपना सद्गूरू लेकिन उसका अनुवो मेरे जिंदगी में जो हुआ है ये मुझे बहुत बड़ी बात है मेरे लिए क्योंकि ये घटना मेरे लिए कुछ second का फासला था उस second में मुझे बचाने वाला अगर नहीं आता तो मैं आज आपके सामने बात करने के लिए खड़ा नहीं होता इसकी प्रचिती भी हमें दी थी जैसे बापू हमेशा कहते है कि आपने कूल देवत का मोटी आई का आप हमेशा प्रणाम करो उसके प्रेम भाव में रहो तो मेरे बारे में यही उसका दृष्टान दुआ था यह जो बात हुई थी बराबर तीन बच कर मैं बोल रहा हूँ पहतालिस या पचास मिनिट की बात है और उसके अढ़ाए बजे की समय पर अढ़ाए बजे के समय पर मेरी मा जब अपने घर में बंबई में थी तभी उसके सपनों में हमारी कूल देवत जो रिनु का माता हम कहते हैं उसने पूरे उस रूप में आके माजी को कहाया था बेटा डर मत मैं तुमारे साथ हूँ लेकिन ममी को मेरे कुछ भी मालूम ने था यह क्या इसका संदर्व है और यह घटना हुई दो हजार दो चोविस अक्तूबर को उसके बाद उसके पहले छे मैने ही मेरे पिता का देहान्त हुआ था और यह घटना अगर मैं मेरे ममी को बताता हूँ तो पूरी डर जाएगी उसके लिए मैंने दो दिन ममी को यह बताया नहीं था लेकिन मेरे मेरे जो बदला हुआ था कि मैं दो दिन गुमसुम था और दो दिन मेरे ममी मेरे को पूछ रही थी क्या हुआ वे ता आप दो-तीन दिन बात नहीं कर रहे हो तब जाके मैंने जबी मुम्मी को ये बात बताई तब ही मुम्मी ने का कब हुआ है तो मैंने जबी ये घटना क्रम उनको बताया बराबर ये मेरा हाथसा जो हुआ उसके बराबर दो घंटे पहले मेरी कूल देवत जो है रिनु का माता उन्होंने सपने में आके हमारे माताजी को दर्शन दे के पूरा बताया था कि कुछ डरना मत मैं तेरे साथ हूँ तब ही मेरे माजी ने कहा कि देखो अपने कूल देवत का हम जो हमारे साथ है लेकिन मैं तो यह कहूँगा मेरे कूलर देवर था लेकिन जो बचाने वाला आया था उस दोरान जो नाविक था वो केवल मेरा सद्गुरू था जिसके वज़े से मैं इस बड़ी जिंदकी को खतम करने वाली गुरटना से मैंने पीछे मुझे बचाया लगाया था और इसके के लिए में पापु का पूर्ण आभारी हों अंबदने हों हरी हों